जब भी कोई चीज़ खंडित हो जाती है तब उसकी जो अपनी ऊर्जा होती है वो उस तरह से नहीं चलती जैसे चलनी चाहिए थी। जैसे किसी इंसान का अंग भंग हो जाता है तब उसको किसी भी काम को करने में उस अंग से बड़ी समस्या आती है, बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। बिल्कुल ठीक एकदम से इसकी ट्रू कॉपी है कहानी हमारे भगवान की, गॉड की। जब उसकी मूर्तियां हैं कहीं से भी खंडित हो जाती हैं या फोटो फट जाती है, कौन सा अंग उस भगवान का कट गया, फट गया, टूट गया, कान टूटा, उंगली टूटी, कुछ भी टूटा, क्या नुकसान कर सकता है साथियों। आज आप देख रहे हैं टॉपिक यही है, कितना खतरनाक हो जाता है किसी भी मूर्ति का खंडित होना। लेकिन उससे ज़्यादा जो गलती होती है, खंडित तो हो जाती है हर चीज़, लेकिन गलती होती है, हम खंडित मूर्ति को भी अपने पूजा स्थान में संभाल कर रखते हैं। लेकिन आपको पता है खंडित की परिभाषा 99% लोगों को नहीं पता कि खंडित होती क्या चीज़ है। आज मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा और उठाऊंगा इसके ऊपर से पर्दा कि खंडित की परिभाषा होती क्या है और क्या करना चाहिए खंडित मूर्ति का। साथियों जानना चाहते हैं तो चलिए इस वीडियो पर आखिर तक आपसे करूंगा साझा अपनी नॉलेज।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी vastu consultant, vastu shastra के एनसाइक्लोपीडिया डॉक्टर आनंद भारद्वाज।
नमस्कार साथियों, मैं हूं डॉक्टर आनंद भारद्वाज, आपका जाना पहचाना vastu consultant, और आज एक लाया हूं खास टॉपिक जिस पर बड़ी चर्चा हो रही है और लोग भटक रहे हैं इधर से उधर। जी हाँ, मूर्ति के बारे में, खंडित मूर्ति क्या होती है, नॉर्मल मूर्ति क्या होती है और खंडित फोटो क्या होती है और इनका क्या करना चाहिए। बहुत सारे सवाल आपके मन में। सबसे पहले तो मैं आपको ये जवाब देता हूं कि हम मूर्ति की पूजा करते क्यों हैं। साथियों, मूर्ति की पूजा के लिए लेकर बहुत सारे सवाल मन में आते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हम जो है सांसारिक धर्म में रहते हैं, हमारे कर्म धर्म सब सांसारिक हैं। जब हम कहीं पर भी बैठ जाएं ध्यान करने के लिए, तो अगर हमारे सामने कोई रूप ना हो, कोई प्रतिरूप ना हो, कोई चीज़ हमारे सामने ना हो, तो हमारा मन भागता है, अपने रास्ते से भटकता है। तो हमें क्या है कि एकाग्रता के लिए, कंसंट्रेशन के लिए एक सामने कोई चीज़ चाहिए होती है। जैसे कि सामने अगर मेरे कोई मूर्ति होगी तो मैं उसी को अपना इष्ट देव मानूंगा और मेरी सारी श्रद्धा उसमें चली जाएगी। विज्ञान के बारे में बताता हूँ आपको, क्योंकि मैं आपको पता है कि मेरे पास बहुत सारे सेंसर स्कैनर यूज़ करता हूँ, बहुत सारे मीटर हैं और इसको मैं डिजिटली और साइंटिफिकली हर चीज़ को टेस्ट करता हूँ। साथियों, हमारा जो ह्यूमन बॉडी होती है हमारे ह्यूमन बॉडी की जो एनर्जी होती है छः हज़ार छः सौ बाईस के आसपास होती है, जिसको कहते हैं हमारी ऊर्जा। और जब भी कभी भगवान की मूर्तियां कहीं पर मंदिर रखा होता है, कहीं किसी ने अपनी पूजा स्थान बनाया होता है, और जब वहाँ पे किसी ने छः महीने, एक साल, दो साल पूजा कर ली और उसको जब वहाँ से हटाते हैं तो उसी जगह पर जो एनर्जी मिलती है हमें लगभग तेरह हज़ार दो सौ से तेरह हज़ार पाँच सौ यूनिट यूनिट के बीच में मिलती है, वो इसके बीच में मिलती है। इसका मतलब क्या है कि भगवान की अपनी तो कोई ऊर्जा नहीं थी, उस मूर्ति की अपनी ऊर्जा नहीं थी, लेकिन मैंने अपने डिवोशन से वहाँ ऊर्जा पैदा कर दी। मूर्ति तो पता नहीं किसने बनाई थी, छैनी से बनाई या कौन सा पेंट लगाया, कहाँ रखी, कहाँ पलटी, बोरियों में भर के लाए, सड़क के किनारे पड़ी रही, कब जाकर वहाँ तक पहुँची ये कुछ नहीं पता। लेकिन जब उसमें जान कैसे आई, जब मैंने उसके अंदर अपना डिवोशन, अपनी श्रद्धा, अपनी भक्ति वहाँ पर हमने उसको अर्पित की। अब वो जब मूर्ति होती है, जब इतनी हम उसके साथ में रिगार्ड करते हैं, इतना सब कुछ करते हैं साथियों, तो यही कारण होता है कि हमें सामने हम निर्गुण ब्रह्म की तपस्या, साधना, प्रार्थना आसानी से नहीं कर सकते। भगवान कृष्ण जी के बारे में जितने भी आपने साहित्य पढ़े होंगे, जितने भी आपने इसके बारे में अपने पोइट्री पढ़ी होगी, वहाँ पर जो है सखियाँ कहती हैं कि हम निर्गुण ब्रह्म की तपस्या नहीं कर सकते, हम साधना नहीं कर सकते, हमारे सामने कोई होना चाहिए। खैर, वो तो आगे चली जाती है बातें शास्त्रों की, लेकिन जब हमारे सामने एक मूर्ति होती है तो हम उसको कंसंट्रेट कर पाते हैं, सबसे बड़ा कारण। लेकिन उस मूर्ति का खंडित होना अच्छा नहीं होता कभी भी। खंडित का मतलब हम क्या सोचते हैं कि कभी मूर्ति गिरी और उसकी गर्दन टूट गई, हाथ टूट गया, उसका पैर टूट गया, तब उसको हमने खंडित बोल दिया। नहीं साथियों, खंडित की परिभाषा वो तो है ही, वो तो एक्सट्रीम है, वो तो जिसे कहना चाहिए इतना ज़्यादा वैसा रूप है कि इसको तो बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए। लेकिन खंडित मूर्ति की जो डेफिनेशन होती है उसके अंदर और भी चीज़ें आती हैं बहुत सारी, मैं आपसे साझा करता हूँ अभी। अब आप देख लीजिए खंडित मूर्तियाँ कौन सी होती है। देखिए नॉर्मल एक ये नॉर्मल मूर्ति है, बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई समस्या नहीं, कहीं से खंडित नहीं है। अब इसको खंडित के अगर हम डेफिनेशन में लाते हैं कि खंडित, एक खंडित कौन सी होगी, अगर इस मूर्ति का हम खंडित रूप देखते हैं तो होता क्या है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ अगर इसकी जो है अगर, अगर इसकी अगर नेक ही टूटी है सिर्फ तो उसमें खंडित हो जाती है मूर्ति, ऐसा नहीं है। देखिए अगर इसका छोटा सा पार्ट मान लेता हूँ कि जैसे फिंगर है, ये छोटी सी उंगली है, अगर उंगली ही खंडित हो जाती है तो ये खंडित मूर्ति हो जाती है। इसके अलावा अगर जैसे मतलब ईयर है, कान है गणेश भगवान का, अगर ये खंडित होता है तब भी ये खंडित होता है। लेकिन इसके अलावा कभी-कभी क्या होता है, देखिए और भी एग्जांपल आपको दे रहा हूँ मैं अभी। ये मूर्ति भी नॉर्मल है, अब देखिए इसके नीचे क्या रखे हुए हैं, इसके नीचे कुछ फूल रखे हुए हैं, आपने देखा नीचे कुछ गेंदे के फूल रखे हुए हैं। तो ये जो गेंदे के फूल हैं अगर ये यहाँ से हट जाते हैं या टूट जाते हैं तो ये खंडित की विशेष कैटेगरी में नहीं आते हैं। वैसे तो इस मूर्ति से संबंधित कुछ भी अगर थोड़ा सा भी क्रैक हो जाए तो उसको यूज़ नहीं करना चाहिए, खंडित हो ही जाती है। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो जिनके जो है खंडित होने से कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता, यूज़ तो नहीं करने चाहिए। अब देखिए इसके अलावा आ, ये जो फूल हैं अगर हमने चढ़ाए हुए हैं, जब चढ़ाते हैं तभी तो हटाते हैं। देखिए चढ़ाए फूल हैं, हम इनको चढ़ाते हैं, हटाते हैं, बदलते हैं, तो ये खंडित नहीं होती कभी भी। ये देखिए ये मूर्ति जो है ये खंडित मूर्ति की श्रेणी में आएगी। क्यों? इसका जो पेंट है ना, ये जो पेंट भी उतर गया, कहीं से टूटी नहीं है, बिल्कुल साबुत है ये, लेकिन इसका पेंट जो है वो फेड हो गया है। जब किसी मूर्ति का जो पेंट है वो ख़राब हो जाता है, देखने में वो ख़राब लगती है, सड़ी लगती है, बेकार लगती है, ख़राब लगती है, तो ये भी खंडित मूर्ति की श्रेणी में आता है। इसके अलावा ये देखिए, आजकल जो है ना क्लासिकल का ज़माना है और आपको ऐसे मूर्तियाँ, ऐसे पोज बहुत मिल जाएंगे जो पहले से उन्होंने फेड की होती हैं और जिसको उन्होंने जो है वो पहले ऑक्सीडाइज किया होता है। साथियों ऐसी मूर्तियां नहीं यूज़ करनी आपने। क्लासिकल हो, किसी ने बना रखा हो, एंटीक बना रखा हो, घिसी पिटी कैसी बना रखी हो, देखने में क्यूट लगती हैं आपको बहुत बार, नहीं होती वो। आपको नॉर्मल पोज यूज़ करना है। आपको ऐसी मूर्ति अगर आपको कहीं से रेडीमेड मिल रही है बाहर से, तो उसको ला करके आपने घर के में अपना पूजा के लिए यूज़ नहीं करना। हो सके तो डेकोरेशन के लिए भी ये चीज़ें अच्छी नहीं होती साथियों। इसके अलावा नॉर्मल पोज भगवान का मेटल का बना हुआ है। लोग मुझसे सवाल करते हैं कि सर मेटल की मूर्ति होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक, कोई ऐसी बात नहीं। खंडित मूर्ति, खंडित मूर्ति हमारे लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है साथियों। ऊर्जा को वो माइनस कर देती है, लपेट के ले जाती है और बहुत बार हमें पता नहीं चलता। लोगों ने हमें बताया कि सर समस्या आनी शुरू हुई, पूरा घर देखा हमने, बहुत अच्छा वास्तु से बना था, कोई समस्या नहीं आई। पंडित जी को बुलाया, वास्तु वाले को बुलाया, कुछ नहीं मिला। हमने छः महीने के बाद ध्यान दिया कि हमारे घर में जो वो जो हमारे घर में मूर्ति लगी हुई थी भगवान राम की या कृष्ण जी की या शंकर भगवान की, हमने बाद में नोट किया कि सर उनकी तो गर्दन पीछे से क्रैक थी, उनकी टूटी हुई थी वहाँ से। साथियों खंडित मूर्ति जो है ये भाग्य फोड़ देती है, किस्मत खराब कर सकती है। और हम हमारा क्यों? क्योंकि वहाँ पर जाने के बाद ऊर्जा जो है आपस में क्लैश करना शुरू कर दे, कर देती है और हमारी जो डिवोशन होती है वहाँ पर जाके क्रैक हो जाती है, फट जाती है, वहाँ पर हमें उसका लाभ नहीं मिलता। और दिखाता हूँ आपको फोटो गॉड की मूर्तियाँ। नॉर्मल मूर्ति ये भी मेटल की बनी हुई है। इसमें आपको बता दें ये जो जो मूर्ति आप देख रहे हैं सामने, ये सात धातु की बनी हुई है। चांदी की भी बनती है और बहुत सारी मेटल होती है, वाइट मेटल सब यूज़ कर सकते हैं। मेरे सामने बहुत सारे सवाल आते हैं साथियों, कौन सी मूर्ति यूज़ नहीं करते, कभी भी प्लास्टिक की मूर्ति यूज़ नहीं करते, कभी फाइबर की यूज़ नहीं करनी चाहिए, लेदर की बनी हुई यूज़ नहीं करनी चाहिए। सबसे अच्छी मिट्टी मिट्टी की मूर्ति होती है। और हाँ, संगमरमर जिसे मार्बल कहते हैं, उसकी मूर्तियाँ बहुत अच्छी होती हैं। और एलाबास्टर उसके अंदर है होता है, एक मेटल होता है, बहुत अच्छी उसकी मूर्तियाँ, तो इस, इसको यूज़ कर लें आराम से आप। और कोशिश करें कि जो भी मूर्ति यूज़ करते हैं उस मूर्ति को कभी भी खंडित ना होने दें। खंडित हो तो सबसे पहले उनको जो है आप विसर्जित कर दें। इसके बाद ये देखिए बिल्कुल नॉर्मल मूर्ति। हाँ, फिर उस पॉइंट के ऊपर आता हूँ मैं। अगर बाई चांस इनका आसन आप देख रहे हैं, इनके नीचे एक आसन है, एक छोटा सा आसन, अगर बाई चांस आपको ऐसा लगता है कि थोड़ा सा इसका पीस यहाँ से क्रैक हो गया तो उसको आप चिपका कर ठीक कर सकते हैं, कोई ऐसी विशेष समस्या नहीं है, ठीक है। तो ये यहाँ तक तो चलता है। इसके बाद जितनी फ़ोटो होती है, कई बार क्या होता है, जैसे फ़ोटो है वो उसका कहीं से पेज फट गया, ये कोना उसका गल गया, यहाँ से कुछ हट गया, तो क्या होता है कि अगर मान लिया इसको फ़ोटो मान लेता हूँ मैं, तो जो ऐसी फ़ोटो होती हैं, ऐसी फ़ोटो जिसमें कुछ भी कोई चीज़ ज़रा सी डैमेज होती है, कई बार यहाँ से क्या होता है कि पानी से गल गया, ये कोना हट गया, ऐसी जो फ़ोटो होती हैं उनको भी खंडित फ़ोटो, खंडित फोटो की कैटेगरी में रखा जाता है, कभी भी उनको यूज़ नहीं करते। मुझे लगता है कि मैं आज आपको बता पाया खंडित मूर्ति के बारे में। सारियों साथियों, मैं बहुत ज़्यादा इस बात पर जोर देता हूं कि आप जो है आपके लिए किसी भी चीज़ को जो यूज़ करो तो ठीक करो, नहीं तो नहीं करो, कोई समस्या नहीं है। आप एक मूर्ति से काम चलाओ, ऐसा नहीं कि आपने बीस मूर्तियां रखी हैं, दो खंडित हैं, एक का हाथ टूटा, एक का पैर टूटा हुआ है। हाँ, भगवान जो गणेश जी होते हैं उनका जो है एक दांत हमेशा आपको टूटा हुआ मिलेगा, इसीलिए उनको एक दंता कहते हैं। इसके पीछे कहानी है, एक अंतर कथा है बहुत लंबी, इतना समय नहीं है इसे बताने के लिए। तो जो गणेश जी होते हैं, गणेश जी के दोनों दांत साबुत नहीं होते, एक दांत उनका आमतौर पे आपने देखा होगा वो टूटा हुआ होता है, छोटा सा होता है टूटा हुआ, तो इसलिए उनको एक दंता बोलते हैं। तो मूर्तियाँ खराब हों कुछ भी हों, और हाँ आपकी अपनी फ़ोटो भी कभी अगर ख़राब हो जाए, अगर आपकी अपनी कोई फ़ोटो है, आपने कहीं खिंचवाई थी, कलर थी, ब्लैक एंड वाइट थी, पुरानी थी, तो उसको तुरंत आप फोटोग्राफर को बोलकर फिर से नई फ़ोटो बनवा लो। और जो गली सड़ी हो, जिसके अंदर जो है उसका रंग उड़ गया हो, ख़राब हो गया हो, फेड हो गया हो, उसको भी आप हटा दें। और अगर कई बार क्या होता है कि हमारी फ़ोटो फट जाती है, फटने के बाद चिपका के काम करते हैं हम, वो भी नहीं करने चाहिए साथियों। अधूरा तो अधूरा है। मैं चाहता हूँ कि आपके जीवन में अधूरापन ना रहे। अगर मेरे वीडियो देखते हैं तो आपको ज्ञान मिलता है। आपसे बात करता हूं मैं बहुत डिटेल में उन सब्जेक्ट के ऊपर जिनके बारे में आमतौर पे आपको सब्जेक्ट मैटर कहीं नहीं मिलता। अगर मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो आप उस मुकाम तक पहुंचेंगे जहां पर आपके सामने कोई भी क्वेश्चन अनबुझा नहीं रहेगा। साथियों, अगला वीडियो बहुत ज़बरदस्त आने वाला है, टॉपिक है उसका बिल्कुल यूनिक, अभी आपसे शेयर नहीं करूंगा और उस पर बात करेंगे अगले वीडियो में। आपको आ, मैंने पहले भी कहा था, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया था मेरे चैनल को, आज पहली बार देख रहे हैं मेरे वीडियो, तो मेरे कुछ वीडियो पिछले भी देख लेना। अगर पहली बार देख रहे हैं, कुछ वीडियो पहले के देखो, आपको पता चलेगा मेरे काम की क्वालिटी कैसी है, कैसा मैं समझाता हूँ आपको और किस तरह से आपको जो है डिफाइन करता हूँ हर चीज़ लॉजिकली, साइंटिफिकली। तो ये अगर आप जान आप चाहते हैं तो आप मेरे साथ जुड़े रहिए आखिर तक, और जितने मेरे वीडियो आ रहे हैं इनको देखते रहिए, इनको लाइक करना ना भूलना, इनको शेयर करना मत भूलना, और इससे जो है आपको तो लाभ मिलेगा मिलेगा, आप औरों का कल्याण भी कर देंगे। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करता हूँ नए टॉपिक के ऊपर। तब तक के लिए दें मुझे आप इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.